हेलो काईज, वेलकम टू माय यूटूब चैनल, आज हम आपके लिए फिर से सुन्दर सा डिजाइन लेकर आया हैं, बहुत ही अच्छा और खुबसूरा सा डिजाइन, यह हमारा रिंग वाला डिजाइन है, इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें 11 के मल्टिपल फंदे लेने ह होंगे, प्लस टू फंदा हमें एक्स्टा रखना होगा, यहां से लेकर यहां तक हमारा 11 फंदा, 11 फंदा और 11 फंदा, प्लस टू फंदा हमने साइड में एक्स्टा रखा हैं, और यह हमारा डिजाइन आठ सलाईयों में बनके तयार होगा, शेदी साइड से ऐसे दिखेग इस डिजान को आप Jane, स्वेटर, Lady, स्वेटर, Lady, जैकेट, Ladderis कार्डिकान, बेबी स्वेटर, आप किसी के भी स्वेटर ने, कापलाइड कर सकते हैं हैं बहुत थीक, सुन्दर और आसान शेजान है तो चलिए हम वीडियो शुरु करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल के नए हैं तो प्लिज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें यहां पी मैंने 24 फंदर रखा हुआ है और यह डिजाइन का फालस लाइए सेदी स्टाइड करने सही मैंने 2 स्लाइब बूं लिया आप चाहिए तो कोई साभी बार्डर बना ले उसके बार सी यह डिजाइन बनाए तो देखिए हम सुरूद के 2 फंदर उल्टा बनाएंगे दो फंदे उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करेंगे अब यहां पे हम दो दो फंदा फेरेंगे देखिए दो फंदा हम आगे की साइड से आगे लाएंगे राइट वालेस लाएं में और ये दो फंदा हम पीछे क साइड से लेट वालेस लाएं में लाएंगे अब चार फंदा सिधा बनाएंगे, एक, दो फंदा उल्टा बनाया, दो फंदा फेर के हमने सिधा बनाया, बीच का एक फंदा हम सिधा बनाएंगे, पांच फंदा सिधा हुआ, अब देखिए पीच एक साइड से दो फंदा हम आगे लाएंगे, राइट वाले सिलाई में, और ये दो फंदा हम पीचे लेके जाएंगे आगे एक साइड से, और चार फंदों को सिधा फंदा बनाना है, देखिए हमारा, ये नौ फंदा हो गया, और दो फंदा हमने उल्टा बनाया, तिगारा फंदा हुआ, दो फंदा फिर से हम दागा आगे करके उल्टा बनाएंगे दागा पीछे करेंगे अब दो दो फंदा फिरेंगे देखे आगीक साट से दो फंदा हम राइट वाले स्लाइम लाएंगे और ये दो फंदा हम पीछेक साट से लिप वाले स्लाइम लाएंगे चार फंदों को उतार के हम चार फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार बीच का एक फंदा सीधा अब पीछे के सैट से हम दो फंदा आगे लाएंगे और ये दो फंदा पीछे लेके जाएंगे दागा आगे करके दो फंदा उल्टा बनाएंगे लास्ट का फंदा पहला स्लाइट करने गवाद द्योस्रा स्लाइए पहला फंदा उतारेंगे एक पंदा सीधा बनाएंगे धागा आगे अब याँपे 9 फंदा हम उल्टा बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 धागा पीछे बीच का 2 फंदा सीधा बना नाए धागा आगे 9 फंदा उल्टा अब देखिए डिजान का तीसरा स्ला ये सीधी सैट तो पहला फंदा इस तरह से उतारेंगे 1 फंदा उल्टा धागा पीछे 9 फंदा सीधा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 धागा आगे करके 2 फंदा उल्टा बनाना है 1, 2, धागा पीछे 9 फंदा सीधा धागा आगे करके 2 फंदा उल्टा बनाना है उल्टी सैट से हमें हमने जिस तरह से बुना हुआ था उसी तरह से बुनके कंप्लीट करेंगे चार स्लाई कंप्लीट करने बाद देखें डिजाइन का 5 फंदा सीधी साइड तो पहला फंदा इस तरह से उतारेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछे करके अब यहां पे 4 फंदा सीधा बनाना है यहां से हमारा डिजाइन इस्टार्ट होगा दो तीन चार दो फंदा सीधा बना दो फंदा स्वरी उल्टा बनाने बाद चार फंदा सीधा बनाया इस तरह से सलाई को लिखे जाएंगे और दस बार ऐसे लपीटेंगे एक, दो, तीन, चाड़, पाँच, छे, साथ, आड़, नो, दस और इस तरह से देखिए सलाई में हम लपीट के और धागी को ऐसे निकाल लेंगे अब इस तरह से हम धागी को खीचेंगे और ये जो बीच का जो हमारा धागा है विसे देखिए इस तरह से हम देरे-देरे इस तरह से खीचेंगे खीचने बार देखिए धागी को आगे लाएंगे और जिसमें हमने डिजाइन बनाया हुआ था उस फंदे को हम लेट वाले सलाई में उतार लेंगे अब ये धागा पीछे करके इस वाले फंदे को हम सीधा बनाएंगे देखिए इस तरह से टाइट कर लेंगे पीछे सेट से यहाँ देखिए रिंग वाल अडियान हमने बना लिया है अब चार फंदा सीधा बनाएंगे धागा आगे दो फंदा उल्टा धागा पीछे करके चार फंदा सीधा बनाना है एक दो तीन चार यह पाचवा जो फंदा है सीधा उला फंदा उसमें हम सीधी सेट से इस तरह से सलाई लेके जाएंगे और दस बरे से धागे परणा पीटेंगे दो तीन चार पाच छेट साथ आठ नो दस इस तरह से देखिएंगे हम अब देखो धागे को इस तरह से निकालेंगे देखें इसे खीचना है अब बीच वाला जो धागा है उसे धीर धीर इस तरह से खीचना है धागे किस तरह से खीच के हम ऐसे लाएंगे आग एक साइट धागे को और यह सीधा वाला फंदा हम लेफ्ट वाले स्लाइम उतारेंगे और यह वाला फंदा पीछे करेंगे और सीधा फंदा बनाएंगे इस तरह से खाड़ा टाइट कर देंगे तक यह रिंग वाला डिजान बन जाएंगे अब चार फंदा सीधा एक दो तीन चार धागा आगे दो फंदा उल्ड़ी साइट से उल्टी साइट से जिस तरह से हमें बुनना है उसी तरह से बुनके कम्प्लीट करेंगे अब देखे डिजान का हमारा साथ से लाई है सीधी साइट फंदा उतारेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा बनाना है एक दो तीन तीन फंदा सीधा बनाने बाद देखिए ये वाला जो साइट वाला बीच में जो हमें डिजान बनाया था उसके साइट वाले फंदे में ये सीधे वाले फंदे में सेम उसी तरह से में डिजान बनाना है दस बार इस तरह से सलाई में लपेटना है धागी को आगे लेकर आना है और इस तरह से लेट वाले स्लाई में फंदे को उतार के इस फंदे को हमें सीधा बनाना है ले इस तरह से पीछे से धागे को खीच लेंगे ताक ये टाइट हो जाए ये फंदा बीच का हम सीधा बनाएंगे अब इसके साइड वाले फंदे में ये इसी तरह का रिंग वाला डिजान झाल झाल फंदे को सीधा बनाने के बाद हम तीन फंदा सीधा बनाएंगे और धागा आगे करके दो फंदा उन्टा बनाना है धागा पीछे करके तीन फंदा सीधा अब ये जो स्टाइड वाला जो फंदा है हमारा ये बीच में हमने जो डिजाइन बनाया है अब उसके स्टाइड वाला जो फंदा है से मुसी तरका हम इसमें भी रिंग वाला डिजाइन बनाएंगे फंदे को आगे लाएंगे धागे को अब ये वाला फंदा सीधा वाला फंदा हम लेप टॉलिस लाइं मुतारेंगे इस धागे को पीछे करके अब ये फंदा यहाँ पर सीधा बनाएंगे इस फंदे को धागे को पीछे से खीच देंगे ताकि टाइट हो जाए एक फंदा बीच का सीधा अब साइड वाले फंदे में हमें वही डिजाइन बना रहा है धागे को आगे लाना है और फिर से धागे को पीछे करके यहाँ फंदा लेफट वाले स्लाइम उतारके इससे सीधा बना लेंगे सीधा बनाने वाद तीन फंदा और सीधा बनाएंगे धागा आगे करके दो फंदा उल्टा उल्टी साइड से जिस तरह से हमने बना है उसी तरह से बुनके कंप्लीट करेंगे यह आठ सलाइयों का हमारा डिजाइन है आठ सलाइय हमने कंप्लीट कर ली है एक सलाइय में आपको और बुनके बता दे रही हूं यह सीधी साइड है नौ सलाइय तो देखे पहला फंदा उतारके हम एक फंदा यहाँ पर उल्टा बनाएंगे और दो दो फंदा फेरेंगे इस तरह से दो फंदा माग एक साइड से राइट वाल इसलाइम लाएंगे और दो फंदा पीछेक साइड से लेप वाल इसलाइम उतारके चारों फंदों को हमें सीधा बुनना है यहीं से फिर से हमें first pattern repeat करना है यह हमारा 8 सलायों का design है 4 फंदा सीधा बनाने बाद बीच का 1 फंदा सीधा बनाएंगे अब फिर से देखिए 2 फंदा हम पीच एक साइड से फेरेंगे उसे आगे लाएंगे और यह दो फंदा हम आगे एक साइड से पीचे लिख जाएंगे चारों फंदों को left वाल इसलायम उतार के और सीधा फंदा बनाएंगे वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें और सेयर करें धागा आगे करके दो फंदा हम उल्टा बनाएंगे बहुत ही इजी और सुन्दर सड़ जाने इस डियान को बच्चों के लिए असानी से बना सकते हैं और यहां पर दो फंदा उल्टा बनाने के बाद देखिए दो दो फंदा फिर से हम फेरेंगे चार फंदा सीधा बनाएंगे इस डिजान को एक बार ट्राइ करके जरूर देखें बहुत सुन्दर बनके तयार होगा बीच का एक फंदा और सीधा बनाएंगे अब पीछ एक साट से दो फंदा हम आगे लाएंगे और यह दो फंदा हम सीधा बनाएंगे चार फंदो को उतार के सीधा फंदा बनाना है धागा आगे करके दो फंदा उल्टा बनाएंगे देखे सेम डिजान हमारा ऐसे ही बनके तयार होगा झाल बनाएंगे तो पीछ बनाएंगे